हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए एक Quiz Test लेकर के आए हैं। इस Quiz Test में आपसे पूछेंगे एविडेंस एक्ट के 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों क्वेश्चंस बहुत ही बेसिक हैं बट सभी जुडिशरी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप Quiz Test को अंत तक जरूर खेलिए। इस Quiz Test से आप अपनी जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन का लेवल भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सवाल है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धाराओं में से निम्न किस धारा में इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख की ग्राह्यता को बताया गया है? तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला कहता है धारा 65 में, बी ऑप्शन कहता है धारा 66 में, सी ऑप्शन कहता है धारा 65 का में और डी ऑप्शन कहता है धारा 65 खा में। तो दोस्तों इसका जो आंसर है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और हम आपको इसके लिए समय भी देते हैं और इसका आंसर भी हम आपको बताते चलते हैं। तो दोस्तों इसका जो है सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 65 खा में। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 85 का के अंतर्गत न्यायालय द्वारा किस प्रकार के करार की उपधारणा की जा सकेगी? तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला कहता है लिखित करार और बी ऑप्शन कहता है मौखिक करार और सी ऑप्शन कहता है इलेक्ट्रॉनिक करार और डी ऑप्शन है इनमें से कोई सही नहीं है। तो आप बताइए इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर सी है इलेक्ट्रॉनिक करार राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, साक्ष्य विधि के अंतर्गत किसी इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख के संबंध में यह उपधारणा करने हेतु कि उस अभिलेख पर इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर जो किसी विशिष्ट व्यक्ति का होना तात्पर्यित है ऐसे व्यक्ति द्वारा किया गया है अभिलेख होना चाहिए। तो चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कहता है 3 वर्ष पुराना, बी कहता है 6 वर्ष पुराना, सी कहता है 5 वर्ष पुराना और डी कहता है 10 वर्ष पुराना। तो दोस्तों जो राइट आंसर है उसको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा इसका जो है ऑप्शन नंबर सी होगा 5 वर्ष पुराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। का पर रेल से बिना टिकट यात्रा करने का आरोप है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत यह साबित करने का भार कि उसके पास टिकट था किस पर है, मीन्स कौन ये वहां पर साबित करेगा कि उसके पास टिकट था। चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए कहता है अभियोजन, बी कहता है अभियुक्त और सी कहता है परिवादी और डी ऑप्शन कहता है अभियोजन साक्षी। तो राइट आंसर हमें बताइए।
तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अभियुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की किस धारा में जीवन की उपधारणा उपबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला कहता है धारा 108 में, बी ऑप्शन कहता है धारा 106 में, सी ऑप्शन कहता है धारा 104 में और डी ऑप्शन कहता है धारा 107 में। तो जो राइट आंसर है आप हमें बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, धारा 107 में। तो नेक्स्ट देखते हैं, साक्ष्य अधिनियम का कौन सा प्रावधान कहता है कि विवाहित स्थिति के दौरान जन्म होना धर्मजत्व का निश्चयात्मक सबूत है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कहता है धारा 110, बी ऑप्शन कहता है धारा 111 और सी ऑप्शन है धारा 112 और डी कहता है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर बताइए हमें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, धारा 112। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट कहता है एक विवाहित महिला के द्वारा आत्महत्या करने के दुष्प्रेरण से संबंधित प्रावधान साक्ष्य अधिनियम की किस धारा में जोड़ा गया है? तो चार ऑप्शन है। पहला कहता है धारा 113, बी कहता है धारा 113 ए, सी ऑप्शन कहता है धारा 113 बी और डी ऑप्शन कहता है धारा 110। तो इसका राइट आंसर सेलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, धारा 113 ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दहेज मृत्यु के विषय में किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय साक्ष्य अधिनियम में उपधारणा किया जा सकेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन कहता है धारा 113 का के तहत, बी ऑप्शन कहता है धारा 114 के तहत, सी ऑप्शन कहता है धारा 113 खा के तहत और डी ऑप्शन कहता है धारा 114 खा के तहत। तो राइट आंसर सेलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, धारा 113 खा के तहत। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बलात्कार के मामलों में कुछ मुकदमों में सहमति के अभाव का अनुमान उठाया गया है। तो चार ऑप्शन है। पहला कहता है साक्ष्य अधिनियम की धारा 114 के द्वारा, बी ऑप्शन कहता है साक्ष्य अधिनियम की धारा 114 बी के द्वारा, सी ऑप्शन कहता है भारतीय दंड संहिता की धारा 376 के द्वारा, डी ऑप्शन कहता है साक्ष्य अधिनियम की धारा 114 ए के द्वारा। तो राइट आंसर सेलेक्ट कीजिए।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, साक्ष्य अधिनियम की धारा 114 ए के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बोलने में असमर्थ गवाह यदि न्यायालय में अपना बयान लिखित में देता है उस स्थिति में उसकी साक्ष्य समझी जाएगी। तो चार ऑप्शन है। पहला कहता है मौखिक साक्ष्य, बी ऑप्शन कहता है दस्तावेजी साक्ष्य, सी ऑप्शन कहता है अनुश्रुत साक्ष्य और डी ऑप्शन कहता है प्राथमिक साक्ष्य। तो राइट आंसर हमें बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मौखिक साक्ष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्न में से किस धारा के अंतर्गत सह अपराधी अभियुक्त व्यक्ति के विरुद्ध सक्षम साक्षी होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए कहता है धारा 130, बी ऑप्शन कहता है धारा 131 और सी ऑप्शन कहता है धारा 132 और डी ऑप्शन कहता है धारा 133। तो इसमें राइट आंसर सेलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर डी है धारा 133, ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी मामले में किसी तथ्य को साबित करने के लिए कितनी संख्या में साक्षी अपेक्षित हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला कहता है कोई विशिष्ट साक्षी संख्या अपेक्षित नहीं है, बी ऑप्शन कहता है एक प्रत्यक्षदर्शी साक्षी आवश्यक है, सी ऑप्शन कहता है दस्तावेजों के मामले में दो साक्षी आवश्यक है, डी ऑप्शन कहता है एक पक्षकार एवं एक साक्षी आवश्यक है। तो दोस्तों राइट आंसर बताइए हमें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कोई विशिष्ट साक्षी संख्या अपेक्षित नहीं है। तो नेक्स्ट देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन कहता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 में किस धारा के अधीन एक पक्षकार अपने ही साक्षी से प्रश्न पूछ सकता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला कहता है धारा 156, बी ऑप्शन कहता है धारा 154, सी ऑप्शन है धारा 158 और डी ऑप्शन कहता है धारा 160। तो राइट आंसर बताइए हमें। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर बी है धारा 154, ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दंड प्रक्रिया संशोधन अधिनियम 2005 द्वारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा में संशोधन किया गया है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कहता है धारा 90 ए में, बी ऑप्शन कहता है धारा 29 और सी ऑप्शन कहता है धारा 154 और डी ऑप्शन कहता है धारा 159। तो राइट आंसर बताइए।
तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर सी है धारा 154, ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्न धाराओं में से किसमें साक्षी को साक्ष्य के दौरान स्मृति ताजी करने का प्रावधान है? तो चार ऑप्शन है। पहला कहता है धारा 158, बी ऑप्शन कहता है धारा 159, सी ऑप्शन है धारा 160, डी ऑप्शन कहता है धारा 162। तो राइट आंसर बताइए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी धारा 159। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।